नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरी यूडू चनल पे दोस्तों आप लोगों कई दिनों से वीडियो देखने के लिए नहीं मिल रहा था क्योंकि मेरा तवियत खराब होने ये करण से वीडियो नहीं बन पा रहा था लेकिन जैसे ही थोड़ा सा त तरीका है जो साइंटिफिक तरीका है उस एकोडिंग सॉल्व करते हैं तो सिर्फ प्रिवेस एर पेपर सॉल्व करके 120 प्लस मार्क्स आप स्कोर कर सकते हैं असानी से लेकिन प्रिवेस एर पेपर सॉल्व करते बगत कुछ चीज़े आपको ध्यान में रखना है वो तरीका यहान में रखना है जिसको हीन करना है वैंको अगर तरीका साही नहीं होगा तो आप कितना भी मेंट करोगी कितना भी प्रिवेस एर पेपर सॉल्व कर लोगे उसका बिनिफिट नहीं होगा बहुत सारे साथ ही आप मेंसे comment करते हैं कि sir मेरा एक नम्मर से रह जा रहा है दो नम्मर से रह जा रहा है उसके पीछे का reason यही है कि आप चीजों को सही तरीके से implement नहीं कर पा रहा है अपने study में सीटेट के लिए ज्यादा मेहनत करने का जरूरत नहीं है लेकिन जो कर रहे हैं उसका सही तरीका होना जरूरी है सीटेट एक्जाम असानी से आप क्वालिफाई कर जाओगे बस प्रिवियस येर पेपर कैसे सॉल्व करना है इतना आप समझ लिए और इस चीज को अपने स्टडी में अप्लाई कर लिए तो आपका सीटेट अच्छे माग से निकलेगा प्रिवियस येर पेपर लेते बक्त कुछ चीजे पर आपको ध्यान देना है हम आपको एक बुक दिखाते हैं ये एक प्रिवियस येर पेपर का बुक है जो पुडाना है आप ये नया बला भी ले सकते हैं ये किरन पब्लीकेशन की है इसके अलावे भी और सारे पब्लीके जैसे पेपर आपको दिखाते हैं फिर आपको समझ मा आएगा जैसे देखिए यह पेपर है अब अब यहां पर देखिए यह सारे पर्सन लिखे हुए है section by section जैसे seat rate में आते हैं ठीक है तो यह person अभी सारे लिखे हुए है और person खतम होने के बाद आप यहां देखेंगे जैसे person खतम होगा एक मिनाट इसके बाद answer दिया हुआ इदा person खतम होने के बाद यह section by answer दिया हुआ total और इसके बाद इसके बाद यहां पर वैख्या दिया हुआ है तो आप जो भी previous paper लें आप देखें वैख्या है तो अगर जिस person में दिक्कत होगा यहां वैख्या आप चेक कर सकते हैं और जब आप previous paper solve करोंगे तो answer यहां से match कर सकते हैं कि आपको कितना score हुआ किसका कौन सा answer है वो यहां पर लिखा हुआ है तो आप जो भी previous paper लें तो सबसे पहले यह ध्यान में रखें कि इसी प्रकार प्रिवेस paper paper होना चाहिए इसमें क्या ध्यान रखना जाहिए सारे person एक साथ होना चाहिए कुछ previous paper की book आती है ना उसमें first question है फिर उसका answer वहीं प लिखा हुआ था यह जो भूक होती है घटना चकर टाइट की बूक होती है तो उसमें घटना चकर की जैसे बूक होती है उसमें देखते हैं आप question है उसका option फिर वहीं पर answer वहीं पर उसका description होता है यानि ब्याख्या होता है तो दिक्कत क्या होती है वैसे book पढ़ने के पर सेना फिर इसके बाद इसका answer होगा तो seated के लिए जो previous paper solve करें उसमें सबसे बड़ी चीज है कि आपको pyq as a exam solve करना है daily अगर description वाली book लेंगे तो आप पढ़ सकते हैं सीख सकते है knowledge के ठीक है लेकिन आपका exam में वह उतना benefit नहीं करेगा जितना की ऐसी book करेगी जो previous paper दिय हुआ है solve करने के लिए अब इसको solve कैसे करना है अगर आप book ले लिए अचा book लेते वक्त एक चीज और आप थ्यान में रखना कि आपका language 1 और language 2 में जो language है उसी according से book लीजेगा यह नहीं कि आप language 2 में English रखे हुए है और आपके book में language 1 में English है तो फिर benefit नहीं होगा यहाँ आपको difference हो जाता है तो आप ऐसा करें कि अगर language 1 हिंदी है तो आप देख ले कि आप जो pyq की book ले रहा है उसमें language 1 हिंदी है ना उसको देखे confirm कर ले तभी वो बुक ले अब बात करते है कि pyq को solve कैसे करना है scientific तरीका है जिसको apply किजिएगा तो काफी benefit मिलेगा देखिए सबसे पहले आपका जो exam time होने वाला na seated का 9 बजे से आप उसी time pyq solve कीजिए इससे फैदा क्या होगा इससे फैदा यह होता है कि हमारे brain जो है उसको एक signal जाता है कि इस time पर यह proper work हमको करना है तो यह लगाटार अगर आप उसी समय पर paper solve करोगे रहें daily तो जिस दिन आप exam hall मे हो गए तो आपका brain उस time पर prepare हो का question solve करने के लिए यह एक आदत ही होती है इस चीज को समझे अगर कोई व्यक्ति daily दोपार में सोता है तो उसको किसी दिन आप नहीं सोने के लिए बोलोगे तब भी उसको उस दिन लगेगा कि हमको सोना चाहिए आलस फिल होगा हमारे सरीर का आदत हो जाता है कि उस समय पर सोना जैसा फिल होता है थोड़ा आप सुस्त महसूस करोगे नहीं सोने के बाद भी तो अगर आप उसी time पर person solve करोगे जिस time पर आपका exam होना है तो आप यकीन मानो इसका benefit उठाओगे क्योंकि आपका brain उस time में person solve करने के लिए prepare रहता है पहली को कोशिस करना है कि 10 से 50 मिट पहले paper हर हाल में solve हो जाना चाहिए धाए गंटे से क्योंकि exam hall में pressure ज्यादा होगा वहां पे कुछ formality भी करनी होती है attendance वेगरा तो time उसमें भी लगेगा तो आपको हमेशा 10 से 50 मिट पहले previous year paper solve करने के आदत डेवलब करनी चाहिए पीवाई की स्वाल करने के बाद आपको answer match करने के बाद उसको analyze करना चाहिए कि कहा पर परसन गलत हुआ है जो गलत हुआ है उसको सुधारने की जरूत है उसको पढ़ने की जरूत है वह concept समझने की जरूत है और इस book में व्याख्या भी दिया हुआ है वहां से आप clear कर सकते इसके अलाबे अगर व्याख्या से आपको clear नहीं हो रहा उसका concept तो आप YouTube पे सर्च मारिएगा proper उस topic पे तो आपको मिल जाएगा वीडियो फिर वहां से उसको clear करना है तो हरहार भी यह चीज कोशिश करना है देखिए previous year paper solve करने की दो तरीका है एक तो student घर पे अकेले solve करत है हम लोग किसी भी काम को करते हैं तो यह जो continuity बरकरार रखना है यह थोड़ा अकेले अगर आप घर पे solve करना है उससे ज़्यादा होता है वहां पे क्यों करते हैं हमारे group member के साथ तो माल लिजे अगर आप group में solve कर रहा है तो पांच बैक्तिया आपके साथ solve कर रहा है तो पांच में अगर आप फर्स रेंग पर आजाए है तो आपके अंदर एक motivation होगा फिर कल आप कोशिज करेंगे कि इससे ज़्यादा मार्स लाए तो वह competition आपको नजर में होती है आपके सामने होती है तो आपके अंदर motivation होता है क्यों कि motivation काफी जरूरी है प्रह को लिजिए और उसका print out ले लिजिए पांच print out ले लिजिए और सभी अपस में distribute कर लिजिए question को तो लगेगा कि जैसे exam में question मिलेगा वैसे आपको question मिल गया और book को outside कर गए फिर OMR sit ले लिजिए सभी student और group में solve किजिए इसको तो आप देखेंगे कि आपको पूरा-पूर करना उस time पे बंद कर लिजिए यह नहीं कि जैदा time लगाना है और फिर आप जब सभी student अपना answer sheet match करेंगे तो कुछ result आएगी जो result में कोई 1 rank पे है कोई 2 rank पे है कोई 3 rank पे है कोई इसके नीचे है तो अब जो नीचे है उसको लगेगा कि हमको सभी student में 1 rank पे जाना है तो वो उसके लिए मेनत करेंगे जो एक पे है वो खुद को एक पे बनाई रखने के लिए मेनत करेंगे तो ऐसे में क्या होदा ना कि competition की भावना होती है तो हमारा motivation बना रहता है लेकिन अगर आपके पास ये सुविधा नहीं है कि आप पांशे एस्टोनी गूरूप में स्वा कोशिस कीजिए कि अकेले में पढ़ना थोरा सा motivation internally होना चाहिए तब ज्यादा अच्छा से आप पढ़ सकते हैं नहीं तो फिर आप वही होता है कि पांशे सेट लगा के प्रिवेस एर करना छोड़ देते हैं लेकिन दोस्तों अगर पास करना है तो प्रिवेस एर पेपर सारे के सारे सेट को स्वाल्व कर जाए अपकर सीट होगा अच्छे माक्सी होगा दोस्तों आपके मन में कोई भी डाउट है किसी टापिक पड़े आप video चाहते हैं तो